आज palworld में मजा आने वाला है क्योंकि गाइस आज मैं अपने बॉस अनुबिस को लेकर के जाऊंगा दूसरे बॉस अनुबिस के साथ फाइट करवाने के लिए। एंड then guys मैं मोसंडा फॉरेस्ट जाऊंगा एंड BLAZEHOWL का पावर देखूंगा। एंड मैं इसलिए जा रहा हूं ताकि गाइस मैं मोसंडा को पकड़ सकूं, ठीक है। एंड then उसके बाद गाइस मैं एस्टागॉन को भी निकालने वाला हूं। एस्टागॉन का भी हम लोग पावर देखने वाले हैं आज के इस एपिसोड में। एंड then guys मैं ब्रीड करने वाला हूं एक न्यू पाल को जिसका नाम होने वाला है guys cryo links. And last में हम लोग और एक बॉस के साथ बैटल करने वाले हैं, एक ग्रास टाइप पाल जिनका नाम होने वाला है वेलेट। तो चलो गाइस देखते हैं।
वीडियो को शुरू करने से पहले प्लीज गाइस हो सके तो लाइक जरूर से कर देना एंड वीडियो देखने के बाद सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना ऐसे वीडियोस देखने के लिए।
गाइस आप लोगों ने तो देख लिया है यार हाइलाइट्स में कि आज के वीडियो में क्या कुछ होने वाला है, ठीक है। आज का वीडियो लिटरली बहुत ज़्यादा ओपी होने वाला है। वैसे गाइस मैं आप लोगों को कुछ दिखाना चाहूँगा, ये इतना खास है, इतना खास है। पहले तो गाइस आप लोग ये देखो, ये मेरा यार मैं बेस नहीं बना रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं इधर बना रहा हूँ यार इंप्रूव आयरन ओर्स, ठीक है। एंड गाइस मैंने यहाँ पे काम के लिए लगा दिया। एंड गाइज ये दोनों BLAZEHOWL यार मिक्स हो करके रखे हैं, तभी मैं सोच रहा हूँ यार इसका कलर यार अलग क्यों दिखाई दे रहा है यार, एकदम सेम पोजीशन पे ही है दोनों। <laughs> Okay guys I will show you one thing. ये है एक नॉर्मल डिक्टॉइस, देख रहे हो, ये है एक नॉर्मल डिक्टॉइस। एंड गाइस ये है एक लकी डिक्टॉइस। एंड गाइस डिक्टॉइस का यार माइनिंग करने का तरीका तो बहुत बढ़िया है। एंड गाइस मैं ना इस वाले लकी डिक्टॉइस को अपने साथ रखने वाला हूँ क्योंकि ये काफी बड़ा है गाइस, लिटरली ये एक अल्फा पाल है, ठीक है, ये एक अल्फा पाल है। मतलब अल्फा पाल अगर है नहीं है, मतलब अल्फा पाल की तरह दिखता है, ठीक है। ये देख लो इसका साइज देखो ब्रो, इसका साइज देखो, नॉर्मल वाले का साइज देखो, ये है नॉर्मल वाले का साइज। एंड ये, ये बाप रे लकी पाल का साइज यार, लकी पाल्स इतना लकी क्यों होता है, मतलब इतने बड़े क्यों होते हुए यार। एनीवेज मैं और एक चीज यहाँ पे टेस्ट करने वाला हूँ यार, वो चीज मैं चलो फटाक से दिखा देता हूँ, ठीक है। वो चीज़ ये है, पता नहीं गाइस वो चीज़ कर पाऊंगा कि नहीं, हाईलाइट्स में तो आप लोगों ने देख लिया होगा। इधर ना गाइस अनुबिस is back, जैसे कि देख पाओगे अनुबिस is back. क्या मैं इस अनुबिस को पकड़ सकता हूँ? अगर मैं इस अनुबिस को पकड़ सकता हूँ ना तो मज़ा सा आ जाएगा। बट इस अनुबिस को पकड़ने के लिए मेरे को चाहिए होगा अल्ट्रा स्पीयर, स्पीयर लाइन 2 बनाना पड़ेगा, तब जाकर के मैं अल्ट्रा स्पीयर बना पाऊंगा। एनीवेज गाइस यहाँ पे तो एक सिंडिकेट ठग का यार एक अड्डा है एंड मुझे इस अड्डे को तोड़ना पड़ेगा एंड उस अड्डे में एक पाल फंसा हुआ है। तो गाइस इन सब सिचुएशन से कौन बचा स-, ए, ए, रुक जा रुक जा रुक जा, इन सब सिचुएशन में कौन बचा सकता है पता है? इन सब सिचुएशन, अरे तू क्या कर रहा है? इन सब सिचुएशन में सबसे बढ़िया लड़ाकू है अपना ये। जा जा ले ब्रो, सभी को मार, सभी को मार, बॉस अनुबिस सभी को मार, खत्म ब्रो। <laughs> यस नाइस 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 यार, नाइस। जल्दी से खत्म करो, जल्दी से खत्म करो। ओ ये लोग तो खत्म हो ही जाएंगे। ओ क्योंकि गाइस यहाँ पे टोको टोको यार सेल्फ डिस्ट्रक्शन मोड पे है, ठीक है। ओके मारो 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 मारो। अरे यार तुम लोगों की यार खटिया खड़ी कर दिया यार। एंड इन लोग का बेस कैंप खत्म हो चुका है। एंड गाइस यहाँ पे एक रिबनी फंसा हुआ है, तो मुझे इस रिबनी को निकालना पड़ेगा, ठीक है। रिबनी तुम इतना दुखी क्यों हो रहे हो यार, टेंशन मत लो यार, जाओ एंजॉय करो अपने लाइफ को, एंजॉय करो, ठीक है। मुझे ना अब क्या करना पड़ेगा, दो चीज़ें करना पड़ेगा। एंड गाइस मैंने दो चीज़ों के लिए यार, ओ गाइस मैंने तो मेन चीज़ देखा ही नहीं। फटाक से फिर से टेक्नोलॉजी में आते हैं, नीचे आते हैं गाइस, क्वार्ट्स बनाना पड़ेगा ब्रो, क्वार्ट्स, ठीक है। एंड ये क्वार्ट्स कैसे बना सकते हैं ब्रो, फटाक से नीचे आते हैं, quartz quartz quartz. I think so guys quartz के लिए कुछ भी खोलना नहीं है, ठीक है। क्वार्ट्स के लिए कुछ भी खोलना है नहीं। क्वार्ट्स बनाने के लिए I think पहले तो प्रोडक्शन असेंबली लाइन पे जाना पड़ेगा एंड then quartz select करके आराम से क्वार्ट्स बना पाएंगे। एंड तुम लोग लगे रहो यार। डिक टॉयस को इसलिए गाइस मैंने इस वाले जगह पे रखा हूँ। एंड इस वाले जगह पे बहुत सारे लिटरली गाइस वहाँ पर जैसे कि देख पा रहा हूँ वहाँ पे एक सल्फर का ये भी है, ठीक है, वहाँ पे सल्फर भी है, तो सल्फर भी मेरे को मिल जाएगा, ठीक है। एंड I think quartz के लिए सल्फर चाहिए होगा, सो लेट्स गो. फटाक से गाइस अपने बेस को रिपेयर कर लेता हूँ। ओके बनाओ बनाओ बनाओ, okay good, let's go. And guys आज मुझे ग्रिस बॉल को बनाना है, ठीक है। ग्रिस बॉल को बनाने के लिए आ, मुझे फटाक से चीज़ें करना पड़ेगा, मतलब दो पालों को रखना पड़ेगा। ओ, ओ लिटरली गाइस मैं अपने घर में यार एक दिन के बाद आया हूँ एंड ये सब एस्टागॉन के अंडे हैं यार, ये सब ना लिटरली एस्टागॉन के अंडे हैं। और बाप रे इतने सारे अंडे यार, इतने सारे अंडे। अब इतने सारे अंडे भी रखने के लिए यार बहुत टाइम लगेगा यार, बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, बट फिर भी रखना तो पड़ेगा ही, रखना तो डेफिनेटली पड़ेगा ही यार। और भी, और बाप रे यार, कोई अगर पाल होता जो कि अंडे हैच करवाने में मदद करता तब तो यार बहुत बढ़िया हो जाता यार। अरे यार दो तीन अंडों को यार चलो यार डाल ही देते हैं, ठीक है, दो तीन अंडों को डाल देते हैं यार। वैसे गाइस मेरे लिए एक चीज़ तो अच्छा ही हो गया, ठीक है, एक चीज़ अच्छा हो गया, ये अच्छा हो गया कि एक मिनट यहाँ पे और एक अंडा था ना, आ, कि अब मैं अपने एस्टागॉन को और ज़्यादा पावरफुल बना पाऊंगा पाल कॉन्डेंसेशन में, ठीक है। एंड अगर इस वीडियो में आज आ जाते हैं कितने लाइक्स, आज अगर आज के दिन है लेकिन, ठीक है, आज के दिन अगर इस वीडियो पे आ जाते हैं 1500 लाइक्स, ज़्यादा तो है नहीं, 1500 लाइक्स तो आप लोग कर ही सकते हो। तो गाइस मैं अपने इस वाले बेस को कंप्लीट अपग्रेड कर दूंगा ब्रो, कंप्लीट अपग्रेड। आप लोग देखने वाले हो एक ऐसा बेस, मतलब बहुत बढ़िया बेस देखने वाले हो। फिर आप लोग मुझे कमेंट करो कि बोल भाई how is this even possible. <laughs> Okay चलो यार बहुत सारे अंडे को हैच करवा लिया। Okay done.
ओ गाइस इसका तो यार पैसिव बहुत बढ़िया था, दो दो पैसिव इसका अच्छा था यार। एंड यहाँ पे और टोटल कितने अंडे हैं? यहाँ पे तीन और यहाँ पे चार। ओके तो मतलब बारह अंडे हैं यार। palworld में ना इवोल्यूशन होना चाहिए था यार। अगर इस गेम में इवोल्यूशन हो जाता ना तब तो यार बहुत ही बढ़िया हो जाता यार, बहुत बढ़िया हो जाता है। एंड और एक गुड न्यूज़ देना है, ओके नाइस, मुझे फिर से यार गुड पैसिव वाला एक एस्ट्रागॉन ही मिला। और एक गुड न्यूज़ ये है कि गाइस मैं ना बहुत जल्द खेलने वाला हूँ एक ऐसा सर्वाइवल गेम, मतलब palworld का तो वीडियो आएगा ही आएगा। एंड इस चैनल पे टेकन एट खत्म होने वाला है, ठीक है, टेकन एट खत्म होने वाला है। एंड टेकन एट के बाद मैंने सोचा था मॉर्टल कॉम्बैट वन खेलेंगे, but I think guys Mortal Kombat one खेलने से पहले I will play this game. इसका नाम क्या था? नाइटिंगल। एक कमाल का सर्वाइवल गेम है। बहुत जल्द एक रिएक्शन वीडियो लेकर के आऊँगा, फिर आप लोग डिसाइड करिएगा कि उस गेम को मुझे खेलना चाहिए कि नहीं। हंड्रेड परसेंट आप लोग यही बोलोगे कि यस बोल भाई आपको नाइटिंगल खेलना चाहिए। अगर आप लोग नाइटिंगल के बारे में जानना चाहते हो फिर आप लोग सर्च करो यूट्यूब पे नाइटिंगल gameplay, फिर आप लोगों को खुद से ही लगेगा कि यार बोल भाई हाँ यार खेलो इस गेम को, तो डेफिनेटली खेलो, ठीक है। एंड गाइस आप लोगों से बात करते करते मैंने ढेर सारे अंडों को हैच कर दिया, ठीक है। लिटरली गाइस मैंने ढेर सारे अंडों को हैच कर दिया, ओके। एंड अच्छे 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 पैसिव वाले अंडे ही मेरे को मिल रहे हैं, ठीक है। एंड पेन गेम क्या हाल है यार? एक मिनट रिलैक्स हो तो अंडे को कहां पर लेकर जा रहा है यार? इसलिए गाइस डेवलपर्स को रेस तो मिलना चाहिए यार, कुछ ज्यादा पैसे मिलने चाहिए यार। इस, ये ना अपने मुंह पे उठा करके सामान को डिलीवर करता है यार। अरे वाह गाइस यार, palworld के डेवलपर्स को यार सैल्यूट।
Approximately 10 hours later.
Finally guys ये लोग अभी ब्रीडिंग करने वाले हैं। एंड तुम लोग नहीं करोगे क्या ब्रीडिंग? ओ ब्रीडिंग तो करेंगे, male and female not present, मतलब ये क्या चीज़ हो गया? नहीं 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 गाइस मेरे को समझ में नहीं आ रहा है गाइस, मैंने कौन से वाले रेहाउंड को यार डाल दिया? ये तो गलत ही चीज़ हो रहा है, male and female not present. यार एक मिनट गाइस, ये मेल नहीं है क्या? ये तो गाइस क्लियरली एक मेल ही है। हाँ गाइस ये तो क्लियरली एक मेल है। एंड ये मोसंडा यार ये फीमेल है। तो गाइस गलती कहाँ पर हो रहा है यार, ये चीज़ समझ में नहीं आ रहा है यार। चलो और एक चीज़ देखते हैं, और मेरे पास रेहाउंड नहीं है क्या मेल वाले? नहीं है गाइस। एंड मोसंडा कोई दूसरा मोसंडा है क्या मेरे पास? गाइस ये तो गलत ही चीज़ हो रहा है यार, ये गलत ही चीज़ हो रहा है यार। कल मैंने यार रेहान को इसलिए पकड़ा था, ठीक है, कल मैंने रेहान को इसलिए पकड़ा था ताकि यार ग्रिजबॉल को मैं पैदा कर सकूं। बट जैसे कि देख पा रहे हो गाइस, ये तो क्लियरली फीमेल है, ठीक है, ये तो क्लियरली फीमेल है, बट ये, ये तो गाइस एक मेल है ना ब्रो, ये तो मेल है। एंड अगर आप लोग देखिएगा, ठीक है, मैं अगर इसको अभी इधर डाल दूंगा, आप लोग देखिएगा, इसको मैंने डाल दिया ना, अब आप लोग देखो, अब आप लोग देखो ब्रीडिंग नहीं हो, अच्छा ब्रीडिंग हो रहा है। <laughs> ओके ब्रीडिंग हो रहा है, चलो जी ब्रीडिंग हो रहा है। इसका मतलब गाइस ग्रीस बॉल भी मुझे मिल जाएगा। लेकिन ये मोसंडा को काफ़ी भूख लग रहा है तो ये खाने के लिए जा रहा है। जब तक के गाइस ये लोग ब्रीडिंग कर रहे हैं तब तक के गाइस मैं क्या करने वाला हूँ, मैंने बोला था ना गाइस मैं बॉस अनुबिस के साथ बैटल करने वाला हूँ। तो बॉस अनुबिस के साथ बैटल करने के लिए पहली बात गाइस मुझे अपने एस्ट्रोगॉन को यार थोड़ा सा और पावरफुल बनाना पड़ेगा, ठीक है। फटाक से कंडेंसेशन में जा लेता हूँ। एंड गाइस मैं यार फैन ग्लोब को ले लूँ क्या? बट ये फैन ग्लोब ना, ये जो फैन ग्लोब है इसका पैसिव इतना अच्छा है नहीं, जैसे कि देख पा रहे हो एकदम दोनों डाउन वाला पैसिव ही है, तो इसको लेने लायक मतलब ये है नहीं, ठीक है। एनीवेज गाइस एस्टागॉन को मुझे पावरफुल बनाना था, इस वाले एस्टागॉन को नहीं, मेरे पास और भी कमाल के एस्टागॉन थे मेरे पास, एक्चुअली में ढेर सारे एस्टागॉन है। फटाक से एक काम कर लेना चाहिए था मेरे को, है एक काम कर लेते हैं, फटाक से अपने पाल बॉक्स को अरेंज कर लेता हूँ, ठीक है। ओके ओके फटाक से पाल बॉक्स को अरेंज कर लेता हूँ। Okay sort by pal deck, okay. And ये मोसंडा लक्स अभी तक खा ही रहा है ब्रो, ये मोसंडा लक्स ना अभी तक खा ही रहा है भाई। मोसंडा लक्स एक ही बार में पूरा यार हज़ार हज़ार बेरीज अपने मुंह में क्यों घुसा नहीं लेता है ब्रो। ओके तो अब आते हैं, ओके इधर ढेर सारे, ओके जैसे कि देख पा मेरे पास ढेर सारे एस्टागॉन है, लिटरली गाइस ढेर सारे एस्टागॉन आप लोगों को देखने को मिलेगा। देख रहे हो कितने सारे एस्टागॉन है गाइस, कितने सारे एस्टागॉन है। एंड ये ये वाला एस्टागॉन काफ़ी बढ़िया होने वाला है, जैसे कि देख पा रहे हो मेरे इस वाले पे सिर्फ स्विफ्ट ही है, तो मुझे लग रहा है गाइस मुझे इस वाले एस्टागॉन को, लेकिन इसका क्लमजी और ग्लूटॉन ये भी है, इसका सिर्फ क्लमजी है। ओके और देखते हैं guys, okay runner, okay okay burly body, ये बर्ली बॉडी ये क्या चीज़ है ब्रो, इसके बारे में मैं जान सकता हूँ क्या? बर्ली बॉडी नो, या फिर ये जो एस्टागॉन है एस्टागॉन है इसी को रखूँ। एक मिनट एक काम करते, इसको तो रखते ही हैं, इसको अपने टीम में रखेंगे ही। और I think guys मुझे इसको भी पावरफुल बना लेना चाहिए, ठीक है। इसको पावरफुल बनाएंगे, ओके इसको, ओके एंड then और एक स्विफ्ट वाले को ढूंढना पड़ेगा, okay and I think okay चलो अब एक कमाल का एस्टागॉन रेडी हुआ है। I think ये वाला एस्टागॉन है राइट, ये वाला नहीं था, कौन सा वाला था यार? ओके ये वाला था राइट। तो इसका जैसे कि देख पा रहे हो, इसको भी मैं अपनी टीम में लेकर के जाऊंगा। इसका वन स्टार आ चुका है, और भी मैं इसको शक्तिशाली बना पाऊंगा। अब सोलह चाहिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, अब अरे बाप रे गाइस एक चीज़ यार, मैं इसको और ज़्यादा पावरफुल बना पाऊंगा, ठीक है, क्योंकि मेरे पास सोलह एस्टागॉन भी है, मेरे पास सोलह एस्टागॉन आराम से है। और नाइस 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 नाइस, सोलह नहीं है यार, सोलह नहीं, इसको मिला करके सोलह होता है यार। अगर इसको मैं मिला दूंगा तब सोलह हो जाएगा। और एस्टागॉन है नहीं मेरे पास, लेकिन ये लेवल टू स्टार वाला एस्टागॉन काफ़ी पावरफुल होने वाला है, ठीक है। एनीवेज गाइस देखते हैं, मेरे पास एस्टागॉन के अंडे हैं ना, तो क्या टेंशन वाला बात है यार, क्या टेंशन वाला बात है। चलो फटाक से मैं एक दो तीन, ओके तीन अंडों को हैच कर लेते हैं। मौसंडा तो अभी तक नहीं आ रहा है, तो ट्रांसपोर्टिंग में लगा हुआ है ब्रो, ये ट्रांसपोर्टिंग में लगा। तेरे को क्या करना था, तेरे को मैंने किस लिए इधर रखा था? तेरे को इसलिए इधर रखा था ताकि तू ब्रीड कर सके। And I don't know why is he is not breeding. अब शायद से ब्रीडिंग करेंगे। ओके अरे नहीं हो रहा है यार, ये निकल के आ रहा है अभी, नहीं हो रहा है गाइस, लिटरली नहीं हो रहा है यार। मेल एंड फीमेल को ही ब्रीड कर रहे हैं यार। अब ये निकल जाएगा, अब ये निकल जाएगा यार।
तो मुझे लग रहा है, मुझे लग रहा है डेफिनेटली फटाक से इधर जाते हैं। मोसंडा एक बार सर्च करते हैं, मुझे और एक मोसंडा को भी पकड़ना पड़ेगा। आज भी ग्रिजबॉल का काम होगा नहीं, ठीक है। Okay, I need to see the habitat. तो इस वाले एरिया पे ही मुझे मोसंडा लक्स देखने को मिल जाएगा, ठीक है। एंड आप सभी भाइयों के कमेंट्स भी रीड करना है। आज एक बहुत ही कमाल के पालमोन को मैं यार बनाने वाला हूँ। और औरजरक, औरजरक या कुछ करके था यार, वो ना एकदम गार्चॉम की तरह है, but Garchomp is a dragon type, ground dragon है I think Garchomp. Oh wow, oh wow, ये वाला एस्टोगन तो और ज़्यादा कमाल का है यार। ओके, एंड जो औरजरक है आई थिंक वो इलेक्ट्रिक ड्रैगन होगा, right. Okay, oh wow, power of Gaia, nice यार। एक से बढ़कर एक एस्टोगॉन्स निकल रहे हैं यार, एक से बढ़कर एक एस्टोगॉन्स निकल रहे हैं यार। नाइस नाइस नाइस, कोई प्रॉब्लम नहीं यार, कोई प्रॉब्लम नहीं। फटाक से ये कर लेते हैं। मैं किसको पावरफुल बनाने वाला था, इसको पावरफुल बनाने वाला था। एंड एक मिनट, आ, चलो शुरुआत से सिलेक्ट करेंगे। ओके, ये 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 ये, चलो यार रैंडमली चूज कर लेते हैं यार। वैसे मेरे को 16 चाहिए। And let me tell you guys, अब ये काफ़ी शक्तिशाली बना, बनने वाला है, क्योंकि जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो लेवल 1 में ही 623 max health and 122 attack. And black ankylosaur, black ankylosaur मतलब मेरे को समझ में नहीं आ रही, ये, ये है, ये नाम क्या नाम है ब्रो? किंग ऑफ मसल। अच्छा गाइस, इसको ब्लैक एंक्यूलोसोर बोलते हैं। अच्छा जी, तो अनुबिस को क्या बोलते हैं? गार्डियन ऑफ द डेजर्ट। अच्छा अच्छा, एंड इसको क्या बोलते हैं? विंग्स ऑफ डेथ। अच्छा, wings of death, nice nice. And इसको क्या बोलते हैं फिर? लाइफ स्टाइल। अच्छा ये लाइफ स्टाइल। एंड इसको गाया क्रशर। ओ गाइस, ये गाया, जिनके पास गाया पैसिव है, इसको क्रश कर, गाया को उड़ा के रख देते हैं, ठीक है। अब यार मैं जा रहा हूँ किसके साथ लड़ने के लिए, मैं जा रहा हूँ यार अनुबिस बॉस के साथ फिर से लड़ने के लिए, अपने बॉस अनुबिस को लेकर के, ठीक है। तो यार मुझे डेफिनेटली यार 2-3 पावरफुल ग्रास टाइप्स को तो लेकर के जाना ही पड़ेगा। तो मेरे पास पावरफुल ग्रास टाइप्स कौन कौन से हैं, आई विल शो यू. मेरे पास ये गजराज है, इसको तो डेफिनेटली लेकर के जाना पड़ेगा, ठीक है। एंड और किसको लेकर के जा सकते हैं, और किसको लेकर के जा सकते हैं, इसको लेकर के जाऊँ क्या? हम्म, इसको भी लेकर के जा सकते हैं वैसे रिलैक्सोसोरस को, पर रिलैक्सोसोरस का एक बार, एक बार गाइस रिलैक्सोसोरस का सैडल बन जाए, फिर गाइस मैं इसी को लेकर के घूमता रहूंगा। एंड ये देख रहे हो ये BLAZEHOWL कितना बढ़िया है। This is the best Blazehowl यार, this is the best, best नहीं नहीं, this is not the best Blazehowl, ये जो मेरे पास है ये सबसे बेस्ट BLAZEHOWL है। एंड गाइस मुझे अपने BLAZEHOWL को भी बहुत ज़्यादा शक्तिशाली बनाना पड़ेगा यार, बहुत ज़्यादा शक्तिशाली बनाना पड़ेगा यार। वाओ गाइस, BLAZEHOWL का लेकिन पैसिव मानना पड़ेगा। एंड यू गाइस वारसेक ओके, किटसुन ओके, किटसुन को वैसे लेके जाऊं कि नहीं मैं सोच में हूँ, अभी भी सोच में तो हूँ, ठीक है। एंड ग्रिजबॉल को लेकर के आई थिंक जाना चाहिए।
गाइस मैं ही सबसे बड़ा नूब हूँ इस दुनिया का एंड इस गेम का सबसे बड़ा नूब बोल्ट भाई है, ठीक है। क्योंकि क्वार्ट्स को यार बनाना नहीं होता है, क्वार्ट्स को कलेक्ट करना होता है। Quartz is a nature resource. Bolt यार तेरे से नहीं हो पाएगा एंड मुझे इस तरफ जाना पड़ेगा। कोल्ड शोर में मुझे क्वार्ट्स मिलेंगे यार। सीरियसली यार बोल्ट, मैं यार सीरियसली सटिया गया हूँ एंड इस जगह पे मुझे क्वार्ट्स देखने को मिल जाएगा। फटाक से कित्सुन को निकाल लेता हूँ। गाइस इधर तो एक अंडा भी है, अंडे को लेकर के जाएँ क्या? ओके अंडे को ले लिए। ओके इस वाले एरिया पे नहीं, नीचे वाले एरिया पे होगा क्वार्ट्स, ठीक है। फटाक से देख लेता हूँ। ओके थोड़ा सा ऊपर में होगा क्वार्ट्स, नहीं ये तो आयरन ओर है। एंड गाइस जैसे कि देख पा रहे हो ये है क्वार्ट्स, ये है क्वार्ट्स यार। सीरियसली मैं सीरियसली बता रहा हूँ गाइस, मैं सीरियसली यार बुद्धू हूँ यार। एंड इधर भी माइनिंग का ये सिंबल लगा देते हैं, ठीक है। इधर भी क्वार्ट्स मिलेगा, मुझे याद रहेगा फिर। ओके नाउ एक मिनट गाइस, इसके लिए तो मैंने सडल नहीं बनाया ना, लेकिन गजराज ना एक चीज़ कर सकता है। ओ शिट, तू आजा आजा आजा, वापस आजा। गजराज नहीं कर पाएगा, तू भी आजा, तू भी आजा। Astegon is a very good miner, ठीक है। एस्टोगॉन इसको तोड़, जल्दी से तोड़े, जल्दी से तोड़े यार। तू स्लो तोड़ रहा है यार, स्लो तोड़ रहा है यार गाइस ये सीरियसली। मुझे भी हेल्प करना पड़ेगा I think एस्टोगॉन को। ओके मेरे पास पिक है कि नहीं? मैंने शायद से पिक, अरे गाइस मैंने अपना पिक ही नहीं लाया यार। ओके क्वार्ट्स मिल रहा है गाइस, क्वार्ट्स मिल रहा है, प्योर क्वार्ट्स। मुझे वैसे गाइस प्रोडक्शन असेंबली लाइन बनाने के लिए कितना चाहिए, ठीक है, टू टू वाला बनाने के लिए फटाक से नीचे आते हैं, नीचे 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 नीचे। एंड ओके ये वाला नहीं, ये वाला नहीं, और थोड़ा सा नीचे जाना पड़ेगा। ओके इसके लिए मुझे क्वार्ट्स चाहिए। अच्छा नहीं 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 गाइस, सर्किट बोर्ड के लिए क्वार्ट्स चाहिए, राइट। क्वार्ट्स मेरे को सिर्फ uh, चार चाहिए, ठीक है। मतलब चार क्वार्ट्स, चार प्योर क्वार्ट्स और दो पॉलीमर से बनते हैं एक सर्किट बोर्ड। एंड इसमें कितने सर्किट बोर्ड? दस चाहिए। इसका मतलब गाइस मुझे एटलीस्ट यार फिफ्टी यार क्वार्ट्स तो कलेक्ट करके जाना पड़ेगा, ठीक है। फिफ्टी क्वार्ट्स कलेक्ट करके जाना पड़ेगा। एंड ये बहुत स्लो हो रहा है मैन, तू बहुत ज़्यादा स्लो तरीके से मेरे को क्वार्ट्स दे रहा है। मेरे पास अभी कुल मिला करके गाइस कितना क्वार्ट्स, छः क्वार्ट्स आ चुके हैं। तो ये सीरियसली इतना स्लो कर रहा है भाई, तू ही कर ले यार, तू कर ले, तू कर ले। ये भी स्लो ही है यार, मुझे डिकटॉयस को लेकर के आना चाहिए था। कर कर कर, जितना हो सके तू कर ले, ठीक है।
Two hours later.
ये कलेक्ट करना, वो कलेक्ट करना यार, कितना चीज़ें कलेक्ट करना होता है यार। एक एक चीज़ को अच्छी तरीके से देखना पड़ता है। वैसे गाइस मेरे पास कितने आगे हैं अभी क्वार्ट्स, स्कूल में लगा करके नौ आगे हैं। नहीं गाइस डिकटॉयस को ही लेकर के आना पड़ेगा। तो फिलहाल जो मैं चीज़ कर रहा हूँ, और ये क्या कर रहा है तू आजा। फिलहाल गाइस मुझे जो चीज़ करना है, मुझे बॉस बैटल करना है, पहले उस चीज़ पे ध्यान देता हूँ, ठीक है। एंड ये लोग देख रहे हो, ये लोग, और बाप रे तुम लोग अभी भी कर रहे हो ना, अभी भी कोल्स को कलेक्ट कर रहे हो। एंड मुझे कुछ चीज़ों को, गन पाउडर को ड्रॉप कर देता हूँ एंड कोल्स को कलेक्ट कर लेता हूँ। चलो गाइस कोल्स को कलेक्ट करके मुझे इधर डालना पड़ेगा। क्वार्ट्स को भी रख देता हूँ, ये भी रख देता हूँ, ये भी रख देता हूँ।
और क्या चीज़ रख सकता हूँ, इसको भी रख ही देता हूँ, हनी को भी रख ही देता हूँ, ठीक है। ओके ये लोग लेकिन कमाल के हैं यार। स्पेशली गाइस मुझे इस बड़े वाले डिक टॉयस को लेकर के जाना पड़ेगा यार बैटल करने के लिए। Anyways guys let's go, let's go यार। थोड़ा सा डर भी लग रहा है बट डर के आगे जीत है, ठीक है यार। डायरेक्टली मैं एक काम करूँगा, पहले गजराज को निकालूंगा, ठीक है। पहले गजराज को निकालते हैं क्योंकि ये ग्रास टाइप है, थोड़ा सा अच्छा खासा डैमेज देगा। एंड उसके बाद ही गाइस मैं अपने अनुबिस, बॉस अनुबिस को निकालने वाला हूँ। Let's see, okay fingers cross, चल कमान एग्रेसिवली। ओके फाइट कर, फाइट कर, सिर्फ देखेंगे, ठीक है, सिर्फ देखेंगे बैटल। नाइस, ओके मैं भी इसको हिट दे रहा हूँ। ये बॉस अनुबिस है bro, boss Anubis are very strong. ये तो आप लोगों ने यार देख ही लिया, मेरे वाले पे जो अनुबिस है वो भी एक बॉस अनुबिस है। एंड वो लिटरली गाइस किसी भी बॉस को, किसी भी palworld के बॉस को सिंगल हैंडली मारने का दम रखता है, ठीक है। इसको बचा लेते हैं, ठीक है, इसको बचाना पड़ेगा। एस्टोगोन, अरे किसको निकाल रहा हूँ, वारसेक को लेके आते हैं, ठीक है, वारसेक को लेकर के आना पड़ेगा। ओके हेड पे मारेंगे गोली। दोनों ही यार मूव्स को एक्सचेंज कर रहे हैं, बट वारसेक के ऊपर थोड़ा ज़्यादा ही डैमेज पड़ा क्योंकि गाइस वारसेक के ऊपर पड़ा। ओ नहीं नहीं गाइस, वारसेक के ऊपर नहीं, वारसेक को डैमेज नहीं पड़ा इतना। मेरे को लगा वारसेक के ऊपर ही फ्लेयर स्टॉर्म पड़ा है यार। फ्लेयर, हाँ फ्लेयर स्टॉर्म ही बोलते हैं ना इसको, हाँ। और वारसेक का भी यार हालत काफ़ी टाइट होने वाला है। एंड I think अब चलो गाइस कित्सुन को भेजते हैं। कित्सुन क्या कर पाएगा देखते हैं। मैं हेल्प तो कर रहा हूँ यार। ओके कित्सुन, कित्सुन भी मार रहा है guys flare storm. Dark time move से हमला। Okay nice one, nice one. Daring flames use कर रहा है, फटाक से फिर से भेज देते हैं। तुम लोग एकदम कॉमन अटैक एग्रेसिवली, ठीक है, इसको एग्रेसिव अटैक करना ही पड़ेगा। अगर इसको अटैक एग्रेसिव नहीं करोगे तो यार इसको नहीं हरा पाओगे, ठीक है। एंड गाइस I think ये वाला बॉस अनुबिस इतना भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है नहीं, ठीक है, क्योंकि मेरे वाले पे जो अनुबिस है, ओ है यार ये स्ट्रॉन्ग, क्योंकि इसने यार कित्सुन को हरा दिया। अब guys boss Anubis versus boss Anubis, guys अब मजा आने वाला है ये बैटल। जैसे कि आप लोग क्लियरली देख पा रहे हो, boss versus boss, boss versus boss यार, ये माय गॉड गाइस, इसको बोलते हैं बैटल। फटाक से बैटल देखते हैं गाइस। और दोनों ही बढ़िया पंगा कर रहे हैं, दोनों ही बढ़िया पंगा कर रहे हैं, एकदम चंगा पंगा कर रहे हैं। तो फटाक से देखते हैं, चलो पास में जाकर के देखेंगे। ओ नाइस, ये लोग किसके साथ बैटल कर रहे हैं वैसे? एंड मेरा वाला कौन सा है? ओ no, oh okay okay okay, battle दिखाओ, बैटल दिखाओ गाइस। दोनों ही कमाल का मस्त तरीके से पंगा ले रहे। अरे बाप रे, ओके कोई तो मरेगा ब्रो, कोई तो डेफिनेटली मरेगा। ये मेरे ऊपर अटैक कर रहा है, जो मेरे ऊपर अटैक कर रहा है वो मेरा वाला अनुबिस है नहीं, ठीक है। लेकिन इस वाले अनुबिस का भी हालत टाइट हो गया है। शिट गाइस, मुझे अपने अनुबिस को थोड़ा सा यार, थोड़ा सा यार बॉल के अंदर डालना पड़ेगा। ओके वारसेक को लेके आते हैं क्योंकि ये डिक्टॉयस अभी मेरे ऊपर अटैक करने वाला है। ये डिक्टॉय, अरे ये नहीं नहीं, ये पावर बम तो मेरे ऊपर ही पड़ने वाला है, राइट? नहीं नहीं नहीं, ओके मारो मारो मारो, इस डिक्टास को मारो। ओके नाइस यार, ये बॉस बैटल देखने में मेरे को बहुत बढ़िया लग गया यार। मेरा अनुबिस लिटरली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है एंड मेरे को बचा ले, मेरे को बचा ले, मेरे को बचा ले, मेरे को बचा ले, मेरे को बचा ले। मैं तो भाग रहा हूँ यार, मैं फुल ऑन भाग रहा हूँ। Okay learned spirit flame, nice, very nice. ये तो मेरे ऊपर ही आ रहा है। मेरे लेवल टू स्टार वाले एस्टागॉन ने स्पिरिट फ्लेम सीख लिया। ए हे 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 हे, चल यार फिर से अनुबिस को ही भेजते हैं। कमान अनुबिस वर्सेस अनुबिस, फिर से कर, फिर से करो। ये मेरे ऊपर ही आ रहा है for sure. Okay attack aggressively, okay attack aggressively. चलो फिर से ये बटन, ये मेरे ऊपर आ रहा है, ये मेरे पास आ रहा है। लेट मी भाग, लेट मी भागिंग, लेट मी भागिंग। ओ भाई साहब, अगर ये किक मेरे ऊपर पड़ जाता तो मेरे को तो काफ़ी खतरनाक डैमेज पड़ता मैन। एंड तुम लोग कर क्या रहे हो यार? शिट गाइस, ये मेरे ऊपर फिर से मार रहा है, ये मेरे ऊपर। ओ गाइस मैं बच गया हूँ। अरे यार मेरा अनुबिस कहाँ पे चला गया? मेरा अनुबिस टोको टोको के साथ बैटल कर रहे हैं। अरे shit, battle battle with the boss यार अनुबिस। ओ शिट, अरे यार मेरा अनुबिस इसको अटैक करने वाला था एंड मैंने यार गलती से, ओ शिट, इसको बचा लेते हैं यार। ये अगर मेरे अनुबिस के ऊपर पड़ जाता तो यार मेरे अनुबिस को भी काफ़ी अच्छा फटका पड़ता, ठीक है। ओके ओके, अरे शिट शिट, ये लोग अपने यार दोनों भाई भाई हैं मुझे पता है, बट यार अभी यार ये दुश्मन वाला भाई है, ठीक है। वैसे कैसे दुश्मन वाले भाई होते ही नहीं, ठीक है। वैसे कैसे अनुबिस तो बुरे होते ही नहीं actually. Anubis are both guardians है, बोथ आर गार्जियंस, ठीक है। मारो मारो, लेकिन दो हज़ार, दो हज़ार में आ गया ब्रो, ये बहुत बड़ा बात है ब्रो, ये बहुत बड़ा बात है। एंड मेरा अनुबिस लिटरली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। मैंने बोला था ना गाइस, मेरा अनुबिस बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, सीरियसली मेरा अनुबिस बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। एंड ये भी बहुत खतरनाक डैमेज था, ये भी बहुत ज़्यादा खतरनाक डैमेज था। ए भाई अनुबिस, तू यार मेरे साथ मत लड़, ठीक है, मेरे अनुबिस के साथ तू लड़ ले, मेरे ऊपर मेरे को क्यों चेस कर रहा है भाई? यार मैं तो यार नॉर्मल सा एक इंसान हूँ, डम है तो मेरे अनुबिस को हरा करके देखा। Is he using a power bomb? चलो बचा लिया मैंने पावर बॉम्ब से। ओके मार मार ले, मार ले, मार ले, जल्दी से मार ले, जल्दी से मार ले। 1655, 1655। अब गजराज को भेजेंगे, ठीक है। Nice nice, oh not nice guys, not nice, क्योंकि मेरा अनुबिस भी मर चुका है, मेरा अनुबिस भी मर चुका है। अब गाइस पता नहीं गाइस इस वाले अनुबिस को कौन ही मारेगा। मैं तो फुल ऑन भाग रहा हूँ। गजराज कुछ ना कुछ कर, इसको उड़ा, कुछ ना कुछ कर, इसको उड़ा, ठीक है। एंड तू कर सकता है दोस्त, प्लीज तू कर सकता है यार, I know you can do it Gajraj. तू भी तो एक बॉस ही था, तू भी तो एक बॉस था, तू तो गाया क्रशर है, ठीक है, तेरे को गाया क्रशर बुलाते हैं, तो तू कर सकता है दोस्त, बहुत बढ़िया। एक ग्रास टाइप मूव इसके ऊपर लगा, no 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 no, oh shit guys, फिर से मेरा ये टूट चुका है शील्ड। ओ नो, मेरे अभी तक दो पालमोन तो मर्च।
नो नो यार, मैं भाग ही नहीं पाया यार, मैं भाग नहीं पाया यार।
The next day.
मेरे पालमोन्स तो मर चुके हैं यार, बट डोंट वरी यार, मेरे पास एक बहुत ही कमाल का ग्लिच है। उस ग्लिच के कारण मैं अपने जो मरे हुए पाल्स हैं उनको डायरेक्टली रिवाइव कर पाऊंगा। इसको डाल देते हैं एंड इसको डाल देते हैं एंड फिर से इन लोग को लेकर के आते हैं अपने टीम में। कहाँ पे चले गए ये लोग? बिकॉज ये लोग तो कहीं और पे ही चले गए यार। ओ नो, इन लोग को लेना पड़ेगा यार। चलो ले लेते हैं। ओके ये लोग ठीक हो चुके हैं। मेरा बॉस, ओके ये ठीक हो चुका है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो ये भी ठीक हो चुका है, ठीक है। एंड कित्सुन भी ठीक हो चुका है। ओके डन डन गाइस, एकदम डन डना डन। अब चलो अपने BLAZEHOWL को लेकर के जाना पड़ेगा। वार्सेक तू थोड़ी देर के लिए थम जा, ठीक है। मैं एक न्यू लोकेशन पे जाने वाला हूँ, तू क्या कर रहा है? अच्छा ओ वाओ यार, क्या डेवलपर्स, तुम लोगों को सीरियसली रेस देना ही पड़ेगा यार। रात होने वाला है एंड ये एक फायर पालमोन है, इसलिए इसका ड्यूटी बनता है कि इसको यार रात के समय में उजाला करना है। तो उजाला करने के लिए ही गाइस ये सारे के सारे बत्तियों को जला रहा है, ठीक है। गुड गुड, लेट्स गो। अब मुझे जाना पड़ेगा, मुझे जाना पड़ेगा इट्ठे, इट्ठे वाले जगह पे जाना पड़ेगा। मुझे पकड़ना है मौसंडा को, मौसंडा को पकड़ना है। मैं मौसंडा फॉरेस्ट जा रहा हूँ। ओके आसपास देखते हैं। याई एलजेबी, चलो एक काम करते हैं, थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग तो बनाना ही पड़ेगा। एस्टोगन को थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग तो बनाना ही पड़ेगा, ठीक है। कित्सुन को बेचते हैं पहले। कित्सुन मार ले, मार ले, मार ले, मार ले। नाइस वन, तुरंत खत्म हो चुके हैं। ओके आज तो एस्टोगन और BLAZEHOWL दोनों को पावरफुल बनाना पड़ेगा। ओके BLAZEHOWL को भी भेज रहा हूँ। BLAZEHOWL कितना डैमेज दे पाएगा देखते हैं। नाइस, एलजेबी मेरे, शिट गाइस, गोरीरेट ने मेरे को पकड़ लिया, गोरीरेट ने मेरे को पकड़ लिया। No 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 no, आजा आजा तू आजा कित्सुन, तू ही हैंडल कर सकता है अभी। ओके इस गोरीरेट को मैं सीरियसली बता रहा हूँ यार, छोड़ूंगा नहीं, ठीक है। एलजीबी तो खत्म हो चुकी है, यस। अब गोरीरेट को भी मार, नाइस नाइस, खत्म कर इसकी। इसको मैं भी मारूंगा, रुक। गोरीरेट ये ले, ये ले, ये ले, खत्म खत्म। अब देखते हैं इन दोनों का लेवल देखते हैं। एस्टोगन लेवल 14 का हो चुका है एंड BLAZEHOWL लेवल 13 का हो चुका है। एनीवेज गाइस, मैं हूँ मौसंडा फॉरेस्ट पे एंड मुझे मौसंडा देखने को मिल चुका है। नाइस, ये एक फीमेल है एंड ये एक मेल है। मैं इन दोनों को ही पकड़ने वाला हूँ। अटैक करो, अटैक करो, अटैक करो, अटैक करो। मौसंडाज आर वेरी स्ट्रांग, ठीक है। नहीं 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 नहीं, BLAZEHOWL मर गया। BLAZEHOWL नहीं मरा बट मरने वाला था यार। मैं क्या करने वाला था यार, सीरियसली मैं कुछ गलती करने वाला था। And nice one, shit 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 shit. Oh यार बी ग्रेड ये सब चीज़ें। एंड तुम लोग इसने क्या दोनों मोसंडा को ही मार दिया? अरे यार इस बी ग्रेड के कारण मैं मोसंडा को पकड़ नहीं पाया यार, इस बी ग्रेड के कारण मैं मोसंडा को पकड़ नहीं पाया यार। यार मेरा BLAZEHOWL तो मार खा रहा है यार, बट नहीं नहीं, नहीं मोसंडा डेफिनेटली हारेगा, मोसंडा डेफिनेटली हारेगा। कौन मेरे को मार रहा है अभी? ये मार रहा है इसकी यार, सीरियसली बैन बजा देंगे। चलो कैप्चर रेट 44% है एंड ये डेफिनेटली आ जाएगा, आ जाएगा फॉर श्योर गाइस, ये आ जाएगा। कित्सुन जाकर के इसको थोड़ा सा सबक सिखा दे भाई, सबक सिखा कित्सुन इसको, गोरी रेड को, इसको सबक इतना सिखा कि ये मेरे साथ दोबारा लड़ने के लिए नहीं आए, ठीक है। खत्म I think, yes. Finally guys मुझे मिल चुका है एक मेल मोसंडा, नाइस वन। एंड यहाँ पे दो मेल मोसंडाज हैं, चलो मज़ेदार ब्रो। अब किसको निकालेंगे पता है? एस्टोगॉन को निकालेंगे। एस्टोगॉन जा करके इसको थोड़ा सा पेल, इसको पेल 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 पेल, इसको पेल। टू टू स्टार वाला एस्टोगॉन है यार। कहाँ पे भाग रहे? नहीं भाग सकता तू, नहीं भाग सकता तू। ओके लेकिन मार मत देना, इसको भी मारना है, ठीक है, इन दोनों को ही मारना है। ओके लड़ ले लड़ ले लड़ ले। ओके नाइस वन। इसको तो काफ़ी बढ़िया फटका पड़ा। कहाँ पे चला गया? चलो पकड़ पाया, पकड़ पाएंगे फॉर श्योर। उड़े। ओके ये आ जाएगा एंड इसको देखता हूँ, ये तो डेफिनेटली आएगा ही। 66% तो हो ही चुका है। यस शिट गाइस यार मैं अटक चुका हूँ, मैं लिटरली अटक चुका था यार इसके हाथ में। Okay good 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 good. ये मोसंडा पीछे की तरफ जा रहा है, रुक जा मोसंडे, आ जाएगा शायद से। 24% तो दिखा रहा है, 45% दिखा रहा है कैप्चर रेट। वो नहीं आया यार, दिस इज लिटरली शॉकिंग भाई। अब तो आएगा, अब तो डेफिनेटली आ जाएगा यार, अब तो आएगा ही। लेट्स गो होम। अरे यार मोसंडा तू सीरियसली कमाल का है यार। शिट तू कमाल का है यार। तेरे ऊपर मैंने तीन तीन हाइपर स्पीयर फेंका, दो हाइपर स्पीयर का तो तूने तोड़ डाला, बट तीसरा हाइपर स्पीयर ने इसको पकड़ लिया, ठीक है। बट यार ये पावरफुल मोसंडा था, जैसे कि देख पा रहे हो, ये फेरोशियस भी था। Anyways guys let's go home. अब आराम से गाइस रेहाउंड के साथ मैं मोसंडा को ब्रीड करा पाऊंगा एंड देन गाइस मुझे ग्रीस बोल्ट मिलेगा, ठीक है। Okay let's do it, let's go let's go let's go. अब मुझे मेल वाला मोसंडा चाहिए एंड यहाँ पर जो है, एक मिनट ये फटाक से देख लेता हूँ, ये रेहाउंड ये क्या कौन सा क्या वर्क कर रहा है। अच्छा ये मेल वाला रेहाउंड है ना, यहाँ पे फटाक से और एक बार देख लेता हूँ। यहाँ पे लेकिन फीमेल दिखाया जा रहा है, यहाँ पे फीमेल दिखाया जा रहा है। डोंट वरी गाइस, मोसंडा मैं मेल को इधर एक बार डाल देता हूँ। अगर मेल सूट फिट नहीं होगा फिर गाइस मैं फीमेल को डाल दूंगा। जा। Okay I think they will breed now, I think they will breed now, right. Breeding तो दिखा रहा है एकदम कमाल तरीके से ब्रीडिंग दिखा रहा है। ये खाने के लिए जा रहा है। रेहाउंड तू खा ले, फटाक से खा ले, ठीक है, तू खा ले, जल्दी से खा ले, जल्दी से खा ले। ओके अब ये ब्रीडिंग करने के लिए जाएगा कि नहीं पता नहीं, तो इसलिए मैं ही खुद इसको लेके जा रहा हूँ, ठीक है। मैं मैनुअली इसको लेकर के जा रहा हूँ, ऑटोमेटिकली आएगा कि नहीं पता नहीं। मैंने इसको डाल दिया। ओह no, oh no, no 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 no, गलत ही सीन हो रहा है यार। चलो फिर से जाते हैं। अब फीमेल मोसंडा को डालना पड़ेगा। ये फीमेल मोसंडा है, तुम आ जाओ। चलो अब तुमको असाइन करेंगे इधर। अब प्लीज़ यार ब्रीडिंग कर लो यार, अब तो ब्रीडिंग कर ही लो यार। वर्किंग फाइनली गाइस, ये लोग ब्रीड कर रहे हैं ना? नहीं कर रहे हैं। एक फीमेल मोसंडा था ना, आई मीन गाइस एक रेहाउंड था ना, फीमेल रेहाउंड, ये, ये तो मेल रेहाउंड है, फीमेल रेहाउंड कहाँ पर है? फीमेल को असाइन करने वाला हूँ। ओके चलो अब मैं फीमेल को इधर असाइन कर देता हूँ। अब देखते हैं, ये दोनों ही अभी भाग चुके हैं। जाओ जाओ जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं। मोसंडा के चक्कर में मेरा बहुत वक्त जा रहा है, ठीक है। ये ग्रिसबॉल, मतलब ग्रिसबॉल बनाने के चक्कर में मेरा बहुत ज़्यादा वक्त जा रहा है। वेट ए मिनट भाई, वेट ए मिनट, ये अपने इधर ही आ रहे हैं ना। ओके तू इधर आ जा, and you are female right. Guys आप लोग देख रहे हो, लिटरली आप लोग देख रहे हो, ये फीमेल है एंड ये एक मेल है, ये देख रहे हो। एंड गाइस ये लोग फाइनली गाइस ब्रीडिंग कर रहे हैं ना। नहीं, मैं नहीं करने वाला हूँ, मैं और ग्रिसबोल्ट नहीं बनाने वाला हूँ, ठीक है। फटाक से कमेंट देख लेते हैं आप लोगों का एंड आज का ब्रीडिंग करते हैं, ठीक है। आज करेंगे गाइस कित्सुन और एस्टोगॉन को ब्रीडिंग, ठीक है। अगर गाइस मैं कित्सुन और एस्टोगॉन को ब्रीड करूंगा तो एक नॉन लेजेंडरी बेस्ट पाल मिलेगा, ठीक है। एंड उस पाल का नाम होने वाला है शेडो बिग। एंड भाई का कमेंट है नीलेश राज। मैं रैंडमली चूज कर रहा हूँ, ठीक है, मैं रैंडम कमेंट चूज कर रहा हूँ, ठीक है। तो क्या करना है मुझे, एक female Astegon, okay, what is this female Astegon, wait wait wait, female Astegon को इधर डाल देते हैं। ओके फीमेल एस्टोगॉन तुम जाओ। ओके मुझे शेडो बिग चाहिए। अब ये लोग डेफिनेटली मीटिंग। ये हो क्या रहा है यार आज, ये हो क्या रहा है गाइज आज यार? मैं जब भी यार पालों को इधर डाल रहा हूँ, ये भी तो गाइज जैसे कि देख पर क्लियरली एक फीमेल है, एंड अभी जिस एस्टोगॉन को मैंने डाला था ये तो एक मेल था। मतलब ये हो क्या रहा है मेरे को समझ में नहीं आ रहा है यार। ये ब्रीड क्यों हो क्यों नहीं रहे यार? क्या इधर कुछ ज़्यादा ही अंडे हैं इसीलिए? तो चलो फटाक से अंडे को उठा लेते हैं ना। एक मिनट, कुछ फेंक देते हैं, ये फेंक देता हूँ, ये भी फेंक देता हूँ एंड ये पत्थर भी फेंक देता हूँ। चलो गाइस अंडे को भी उठा लेते हैं, एक दो एंड ये तीन अंडे को, एक मिनट, अरे नहीं, ओके मैंने अंडे को उठा लिया, ठीक है। अब तो तू असाइन हो जा यार, अब तो तू प्लीज़ भाई यार, ये सब क्या हो रहा है यार गाइस, ये सब हो क्या रहा है यार? ये देखो गाइस मैं फिर से कर रहा हूँ, ठीक है। कहाँ पे चला गया ये एस्टोगॉन? ये देख रहे हो ना, ये एक मेल है, लिटरली गाइस ये एक मेल एस्टोगॉन है। एंड यहाँ पर जो गाइस कित्सुन है ये एक फीमेल है।
ये देख रहा हूँ मैं फिर से फेंक रहा हूँ, बट नहीं, इसको तो कहीं अलग जगह पे ही जाना है ब्रो, इसको अलग ही जगह पे जाना है। ये देख रहे हो, अब ये घुस गया एंड कित्सुन निकल गया, अब ये घुस गया एंड कित्सुन निकल गया। भाई साहब तुम लोग ब्रीड फार्म पे क्यों ब्रीडिंग नहीं कर रहे हो? मतलब मसला क्या है यार?
One eternity later.
Guys मैं सुबह आया एंड सुबह जैसे कि मैं देख रहा हूँ इधर तो एक अलग ही ब्रीडिंग चल रहा है। इधर चल रहा है गाइस एस्टोगन और सुजेको के बीच ब्रीडिंग, एंड इन दोनों का प्रोडक्ट वैसे क्या निकलने वाला है यार? ये चीज़ भी यार आश्चर्यचकित वाली बात है कि इन दोनों का प्रोडक्ट क्या निकल सकता है। ये दोनों तो कमाल के पाल्स है, ठीक है यार। चलो देखते हैं, ठीक है, इन दोनों का ब्रीडिंग भी देख लेते हैं। कित्सुन का तो ब्रीडिंग हुआ नहीं, कित्सुन का ब्रीडिंग हुआ नहीं तो यार इन दोनों का ही देखेंगे, ठीक है। ओके, जैसे कि देख पा रहा हूँ इन लोगों ने एक अंडा तो दे दिया, ठीक है। अब देखते हैं लार्ज फ्रोजन एक है, मे भी कुछ कमाल का चीज़ देखने को मिल भी सकता है। Let's see क्या होता है। ओके, क्या निकलेगा? What Cryolinx, what is this? ये क्या है? क्रायोलिंक्स, यार कमाल का लग रहा है यार, एक बार देखते हैं। क्रायोलिंक्स, क्रायोलिंक्स कहाँ पर है? ये है क्या? इसका कूलिंग तो लेवल 3, ये क्या है? It can easily climb steep mountain with its hard claws. However, its short legs makes, makes it difficult to descend, often leaving it stranded in high places. इसका पैर काफी छोटा है जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो, इसलिए गाइज ये यार अच्छी तरीके से मतलब हाई प्लेसेस में उतरने में यार इसको दिक्कत होता है क्योंकि इसका पैर छोटा है, ठीक है। जैसे कि देख पा रहे हो इसका पैर छोटा है बट हाथ लंबा लंबा है, इसलिए गाइज आराम से पहाड़ों में चढ़ सकता है। नाइस वन यार, क्रायोलिंक्स तो बहुत कमाल का है। देखते हैं गाइस अब ढेर सारे क्रायोलिंक्स के अंदर मिलेंगे यार। सब अच्छी तरीके से हो रहा है लिटरली गाइस, सब अच्छी तरीके से हो रहा है यार। इन दोनों का ब्रीडिंग भी हुआ but Mossanda and Rayhound and Astegon and वो क्यों नहीं हुआ पता नहीं यार। एस्टागन एंड ये क्या था, कित्सुन का ये क्यों नहीं हुआ I don't know, ठीक है, क्या रीज़न है क्यों नहीं हुआ। और एक अंडा मिला क्रायोलिंक्स, एक बहुत बढ़िया वाला क्रायोलिंक्स मुझे बना लेना पड़ेगा। हम्म, एंड गाइस आज तो यार ब्रीडिंग तो हुआ ही नहीं, तो मैं सोच रहा हूँ गाइस आज संडे का दिन तो ऑब्वियसली कमाल का बनाना पड़ेगा। गाइस मैं इस वाले जगह में जाने वाला हूँ, इस वाले, ये जो काला वाला एरिया है इसको मैंने एक्सप्लोर नहीं कराया तो डेफिनेटली इस वाले जगह में जाऊंगा। ओ गाइस गलत कर दिया, गलत कर दिया मैंने guys।
Two hours later.
Final guys ये लोग ब्रीड हो रहे हैं, फाइनली गाइस ये लोग ब्रीड हो रहे हैं। एंड यस गाइस मुझे शैडो बीक मिलेगा, मुझे शैडो बीक मिलेगा। Yes nice one, nice one, nice one, nice one. चलो अब होगा, अब सही चीज़ होगा यार, अब सही चीज़ होगा। एनीवेज गाइस मैं इस क्रायोलिंक्स को भी यार कर लेता हूँ, अ, इन ये हैच कर लेता हूँ, ठीक है। एंड मेरे पास और भी कुछ दो अंडे हैं, फ्रोजन अंडे हैं, ये छोटे छोटे अंडे हैं। इनमें से अन-, अंडों में से क्या निकलता है, एक तो चिलट निकला और एक अंडा होगा मेरे पास, ये रहा। इसमें से क्या निकलता है चलो ये भी देख लेता हूँ।
ओके माओ क्रेस्ट निकला। और भी कुछ अंडे वंडे हैं क्या? नहीं। ओ फाइनली ये लोग तो एटलीस्ट यार ये हो रहे हैं यार, ब्रीड कर रहे हैं यार फाइनली यार। उफ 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 उफ, मेरे को लगा था यार मुझे शैडो बिग कभी भी नहीं मिलेगा, बट अब जा कर के यार थोड़ा सा होप पैदा हो रहा है, अब तो मुझे शैडो बिग मिलेगा यार। एंड क्लियरली गाइस, क्लियरली देख पा रहा हूँ मुझे मिल चुका है, मुझे मिल चुका है एक बहुत बड़ा अंडा। चलो ले लेता हूँ, ले ले। आई थिंक गाइस मेरा इन्वेंट्री ही फुल है, है ना? ओ नहीं नहीं, इन्वेंट्री तो फुल है नहीं। चलो let's do it. Huge dark egg and इसमें से अब मुझे मिलने वाला है शैडो बिग। प्लीज अच्छा पैसिव वाला निकल। ओके इसका पैसिव तो कमाल का है गाइस, इसका पैसिव जैसे कि देख पा रहा हूँ सिर्फ एक ही है पैसिव एंड स्विफ्ट। और अंडे देखते हैं, और अंडे देखते हैं, ठीक है। और एक अंडा मिल चुका है एंड मुझे डेफिनेटली लग रहा है इसमें से भी जो शैडो बिग निकलेगा ना उसका भी पैसिव अच्छा ही होना चाहिए, ठीक है। देखते हैं देखते हैं देखते हैं देखते हैं देखते हैं। नहीं इसका इतना भी अच्छा नहीं है, ठीक है, इसका इतना अच्छा नहीं है, बट वो पहला वाला बहुत अच्छा था, ठीक है। और एक निकलने वाला है, ये वाला निकलेगा एंड डायरेक्टली मैं तुरंत निकल जाऊंगा, ठीक है, तुरंत मैं निकल जाऊंगा इस वाले एरिया को एक्सप्लोर करने के लिए, इस वाले एरिया को एक्सप्लोर करने के लिए। ओ नहीं सॉरी सॉरी, इस वाले एरिया को नहीं, इस वाले एरिया को एक्सप्लोर करने के लिए। डेफिनेटली गाइस इस वाले एरिया पे कोई तो बॉस होगा, डेफिनेटली गाइस कोई तो बॉस होगा, ठीक है। ओके गाइस अंडा मिल चुका है, फटाक से ये अंडा ले लेता हूँ। प्लीज़ यार एक अच्छा पैसिव वाला शैडो बेक निकल। Let's see, okay fingers cross. Okay मैं आग भी बंद कर लेता हूँ। ठीक ही है बट क्लमजी है यार। एनीवेज गाइस आज मैं शैडो बिग को नहीं लेने वाला हूँ, ठीक है। आज मेरे पास ऑलरेडी मैंने यार BlazeHowl, Kitsune, Anubis boss, Relaxosaurus इन लोगों को ले लिया हूँ। इन लोगों को लेकर के ही आज मैं यार अगर कोई बॉस मिलता है उन लोगों के साथ बदल कर लूँगा, ठीक है। एंड मुझे पहाड़ के ऊपर जाना पड़ेगा क्या? Okay no problem, not an issue. इसका स्टेमिना बस आ जाए। Okay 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 let's go let's go let's go let's go let's go. Okay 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 पहाड़ के ऊपर आ चुके। अब ये वाला एरिया, ओए ओए वेलेट, आ यस गाइस एक न्यू बॉस, मज़ा आने वाला है। चलो बॉस के साथ बैटल कर ही लेते हैं। ये वेलेट जो भी होने वाला है, जैसा भी होने वाला है, बॉस होगा तो डेफिनेटली स्ट्रॉन्ग ही होगा, ठीक है, बट मज़ा आने वाला है। एंड गाइस इधर तो एक फास्ट ट्रैवल भी है एंड उधर गाइस एक अंडा भी है। चलो मज़ेदार मज़ेदार ब्रो, मैं फटाक से फास्ट ट्रैवल को अनलॉक कर लेता हूँ एंड then चलो लड़ते हैं गाइस वेलेट के साथ। थर्टी एट लेवल का है, डेफिनेटली हाइपर स्पीयर से भी मैं उसको पकड़ पाऊंगा। नाइस वन। अब अंडा भी कलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, अंडा भी कलेक्ट कर ही लेता हूँ। Okay let's go let's go let's go let's go let's go. Okay मिल चुका है अंडा। ओके स्कॉर्चिंग एग। ओके यार इतना भी अच्छा कोई पाल नहीं मिलने वाला है, छोटा सा अंडा है ना। Anyways let's go let's go. और मज़ा आने वाला है ब्रो, आ जाओ। मैं पहले तो गाइस I think Anubis को ही भेजूंगा। अनुबिस चल ले, हमें अभी डंजन के अंदर घुसना है एंड वेलेट को हराना है। पता नहीं कैसी इस वेलेट का, वेलेट ग्रास टाइप है। ओह नो, वेलेट ग्रास टाइप है तो कित्सुन को भेजते हैं। चलो कित्सुन को भेजते हैं, मार कित्सुन इसको मार। अटैक एग्रेसिवली कर देता हूँ। अरे नाइस यार, 2960 पे आ ही गया। अरे नाइस यार, नाइस, वेरी नाइस। अरे यार वेलेट को शायद से मैं आराम से ही हरा पाऊंगा यार, ज़्यादा दिक्कत तो होगा नहीं यार, ज़्यादा दिक्कत होगा नहीं, क्योंकि गाइस कित्सुन ही अगर इसका ये हालत कर रहा है तो आप लोग खुद से ही समझो, अगर मैं इधर अनुबिस को लेकर के आऊंगा तो अनुबिस इसका क्या हाल करेगा, हैं? अनुबिस इसका क्या हाल करने वाला है यार। Voice of the violet, okay मार मार। ओ no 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 no, कुछ ज़्यादा ही मैं बोल रहा था, बट यार वेलेट नो तो यार मेरे कित्सुन को ऑलमोस्ट मार ही दिया था। चलो अब मज़ा आने वाला है because boss is here bro, boss is here, ठीक है। अब होगा बॉस फाइट, अब होगा main boss fight, Violet versus Anubis. Anubis दिखा दे अपना फुल पावर, दिखा दे अपना फुल पावर, दिखा दे ब्रो। क्या कर रहा है? मैं भी मारता हूँ, मैं क्यों इसको देख रहा हूँ? वेलेट पड़ा ना फटका, पड़ा ना, है? अनुबिस के साथ लड़ेगा तू। नाइस वन, नाइस वन। हो 1579 पे आ ही चुका है। अब फिर से फटका पड़ेगा, वो ये फटका अच्छी तरीके से नहीं पड़ा, ठीक है ओके। अरे इनके ऊपर गोली क्यों नहीं लग रही है यार? ओ शिट, मार मार मार, जल्दी से मार ले अनुबिस, जल्दी से मार। ओके लग रहा है, अब लग रहा है। ओके नाइस। ये सब क्या है? अच्छा ये सीड बॉम्ब्स है। अनुबिस क्या कर रहा है पता नहीं, लेकिन अनुबिस का भी लिटरली यार हालत टाइट हो चुका है। रिलैक्सोसॉरस मेरे को बचा ले, रिलैक्सोसॉरस मेरे को बचा ले, बहुत बढ़िया। ड्रैगन ब्रेथ यूज कर रहा है। Come on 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 come on, nice one. और ये भी लगा नहीं यार, ओ शिट। ओके यार मेरे साथ मत लड़ो यार वेलेट, यार मेरे साथ क्यों लड़ रही हो? शिट मैं तो इधर ही भागता हूँ यार, मैं तो इधर ही भागूंगा यार। ओके वेलेट, अरे यार वेलेट तो फिर से मेरे पास ही आ रही है यार। वेलेट प्लीज़ इधर से भाग जाओ, ठीक है, नहीं तो मुझे अब निकालना पड़ेगा एस्टागोन को। पर एस्टागोन क्या कर लेगा यार, <laughs> एस्टागोन सिर्फ लेवल 21 का है। ओके रिलैक्सोसॉरस मार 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 मार। ओ नो ओ नो ओ नो, चलो इसको ही निकाल लेते हैं। चल BLAZEHOWL थोड़ा सा तो डैमेज दे पाएगा ना भाई, थोड़ा सा तो डैमेज दे ही पाएगा। I know, good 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 going. Flare storm use कर रहे, चलो बचा लेते हैं। फ्लेयर स्टॉर्म नहीं, सॉरी लीफ स्टॉर्म यूज कर रहा था। Okay good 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 good. BLAZEHOWL मार ले यार, बचा लेते हैं। फिर से मैंने बचा लिया। ये पॉइजन पाउडर छोड़ रही थी। ओह नो, फिर से ये पॉइजन बम। ओके BLAZEHOWL, यार BLAZEHOWL तू तो ऐसे मर जाएगा। चल कित्सुन तू ही आ जा, ठीक है, अब तू ही कुछ कर पाएगा दोस्त। मार मार मार, nice one nice one, very nice. 1295 हो चुका है। एंड मैं गाइस अनुबिस को निकाल रहा हूँ। अनुबिस फिर से इसको फटका दे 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 दे।
दे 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 यार, पहली बार देख रहा हूँ यार अनुबिस को यार ग्रास टाइप एक पाल इतना मार रहा है यार। शिट, ये तो गलत ही चीज़ हो गया यार। शिट गाइस, लिटरली ये गलत चीज़ हो रहा है यार। यार अनुबिस को पेल रहा है यार, ये तो मेरा बॉस अनुबिस था ना, इसको पेल नहीं यार, अनुबिस को मुझे बचाना पड़ेगा। तू आजा रिलैक्सोसोरस। शिट रिलैक्सोसोरस, हाँ हाँ हाँ, वाटर टाइप मूव यूज कर। ओके ओके ओके, एस्टोगॉन को वैसे निकाल तो सकता हूँ। एस्टोगॉन तू आजा थोड़ी देर के लिए, तू फाइट करके देख, तू फाइट करके देख थोड़ी देर के लिए। अटैक एग्रेसिवली, ओके क्या करेगा पता नहीं यार। ओह नो, एस्टोगॉन कुछ भी नहीं कर रहा है। ओके अब मार रहा है गाइस, ये फ्लेयर स्टॉर्म मार रहा है। ओके बट सिर्फ एक एक का डैमेज, एक एक से, एक एक से क्या होगा ब्रो, एक एक से क्या ही होगा यार। कित्सुन तू वापस से आ जा भाई, तू वापस से आ जा, अब तेरे ऊपर ही भरोसा है यार, ठीक है, तेरे ऊपर ही भरोसा है, अब, अब यही कुछ कर सकता है। ओह no, okay good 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 good, ये वाला डैमेज बहुत बढ़िया था। ओके नाइस, फिर से flare storm, nice nice nice. पर इस फ्लेयर स्टॉर्म से इसको कुछ फटकार पड़ा ही नहीं, बचा लेते हैं चलो। ओके शिट कित्सुन, इतना स्लो अटैक मत क्या कर, मैं तेरे को यार अटैक एग्रेसिवली बोल रहा हूँ ना, फुल ऑन अटैक एग्रेसिवली ही कर, तभी कुछ हो सकता है यार कित्सुन। एट ओ ओ एट फिफ्टी टू हो चुका है, चलो अच्छा ही है। अच्छा ये जल चुकी है ना, ये जल चुकी है डेफिनेटली गाइस, अब मौका बन रहा है। चलो जी, capture rate one percent but back bonus, oh shit. Okay I think I can catch her now, देखते हैं। कैप्चर रेट एट परसेंट नहीं, आ जाइए यार। ओ गाइस ये कैसे मिस हो गया यार, आ जाइए यार, शिट, आ जाइए यार, आ जाइए यार, आ जाइए, आ जाइए, आ जाइए। नहीं आपको नहीं आना है मेरे टीम पे, प्लीज़ आ जाइए यार, मुझे आपसे लड़ना नहीं है यार। वेलेट, मुझे आपको दोस्त बनाना है and I think she will come finally guys. Valet को भी मैंने पकड़ लिया। फूफ, चलो वेलेट के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, ठीक है। बट अनुबिस को पेल दिए थे यार वेलेट ने, तो यार एक चीज़ अब अच्छा होगा, अब मैं फिर से अनुबिस के साथ बैटल करूंगा एंड इस बार मैं वेलेट को भी लेकर के जाऊंगा, ठीक है। नाइस वन। बट फटाक से वेलेट के बारे में जान लेते हैं। पाल डेक के नीचे आते हैं। वाओ गाइस, शैडोबिक is a griffin. ये शैडोबिक ग्रिफिन है क्या? ये तो ग्रिफिन की तरह है। इसके बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं। Born from the depths of insanity, its very existence should not be. क्यों? Having lost all genetic ties to other pals, one wonders if it could still even be considered a pal. But क्यों? तो गाइस इसको तो लेजेंडरी पालमोन होना चाहिए था यार। अगर ये इतना ही यार एक अनकॉमन पाल है, इसका संख्या अगर इतना कम है तो definitely guys he should be a legendary Palmon. And इसको बनाया गया है। अच्छा, I think guys शैडोबिक को बनाया गया है यार, इसको म्यूटेट करके बनाया गया है। He is a hybrid.
तभी मैं सोचूं। एंड मुझे ऐसा लग रहा है गाइस रेग्नो हॉक एंड कुछ यार ऐसे पालों को मिक्स करके इसको बनाया गया है, BLAZEHOWL ऐसे करके मिक्स करके इसको बनाया गया है। सो इसको इसीलिए पाल घोषित करना मुश्किल है। ओ एंड इसका हैबिटेट अगर देखोगे, इसका हैबिटेट है ही नहीं, अगर है तो इधर। एंड गाइस मैंने मैप का सिर्फ ये वाला हिस्सा ही खोल के रखा हूँ यार, कितना बड़ा मैप है, मैप है। एंड मैंने इस मैप का यार इट्टू सा एरिया ही अभी तक खोल के रखा हूँ। एनीवेज गाइस मुझे जाना था वेलेट के बारे में, चलो वेलेट के बारे में भी जान लेते हैं। व्हेयर इज वेलेट? ये है। ओके, स्टेटस पढ़ते हैं। The castle was filled with the king's favourite flower and I think she is a flower, right? ये देख रहे हो, ये फूल है। A great battle ensued and flames approached the castle. Amidst the chaos, the spirit of a flower appeared from the fairy tale, the king of flower. अच्छा, ये फूलों की परियां, परी हैं, ठीक है, ये फूलों की परी नहीं, फूलों की आत्माएं हैं। ओके, ये फूल के अंदर से जन्मा हुआ एक स्पिरिट है। While fighting together ground pals drop more items. अच्छा, एंड शी इज स्ट्रॉन्ग यार। मेडिसिन प्रोडक्शन देख रहे हो, level 3, good good good, not bad. तो यार नेक्स्ट एपिसोड में मज़ा आने वाला है, क्योंकि गाइस नेक्स्ट एपिसोड में मैं वेलेट को भी लेकर के जाऊंगा बॉस अनुबिस के साथ बैटल करने के लिए। एंड गाइस ये यार ब्रीडिंग क्यों नहीं हो रहा है, आप लोग मुझे थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देना, ठीक है। मिलते हैं गाइस अगले एपिसोड में। बाय बाय, टेक केयर, सायो ना, लव यू।